हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज से मैं एक न्यू मानवा शुरू करने वाली हूँ जिसका नाम मेन मोशन साइड रूम है। ये मानवा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और प्लस ये Omegaverse मांगा है। इसमें हमारा फर्स्ट मेन लीड जो Omega है उसका नाम पार्क जेइन है और हमारा सेकंड मेन लीड जो अल्फ़ा है उसका नाम सीओ तायोन है। I hope friends कि आपको ये मानवा पसंद आएगी। सो चलिए इसका फर्स्ट चैप्टर शेयर करते हैं। चैप्टर के स्टार्टिंग में हम अपने दोनों मेन लीड को देखते हैं। फर्स्ट मेन लीड जिसका नाम पार्क जियन है वो सोचता है अल्फ़ा जो वर्ल्ड के हाईएस्ट क्लास है, जिनके पास सफिशिएंट फाइनेंशियल रिसोर्सेज होता है। अल्फ़ास पावर के लिए भी जाने जाते हैं, उनका ऑनर बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। पर यहाँ अब ये अल्फ़ा मेरा डॉग है। तभी पार्क चेन कहता है मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि एक डॉग अपना रोल ठीक से निभा भी पाएगा या नहीं, पर अब लगता है कि वो अपना रोल निभा रहा है। इस पर्सन का नाम सीओ तायोन है जो हमारा सेकंड मेन लीड है। तभी पार्क चेन चेन से सीओ तायोन को अपने पास खींचता है और कहता है तो अब मुझे दिखाओ कि एक डॉग हीट में कैसा होता है। तभी सीओ तायोन कहता है टी, टीचर सॉरी, मुझे मुझे माफ़ कर दो टीचर, सॉरी टीचर, मैं मैं गलत था, मुझे माफ़ कर दो। फिर हम कुछ दिन पहले का सीन देखते हैं जहाँ पार्क चेन और उसके दो बॉडीगार्ड एक गोडाउन में जा रहे होते हैं। वहाँ गोडाउन में ऑलरेडी बहुत सारे लोग होते हैं जो एक पर्सन को बहुत बुरी तरह मार रहे होते हैं। तभी वह पार्क चेन आता है और वहाँ के सारे लोग उसे ग्रीट करते हैं। वो लोग एक पर्सन को बहुत बुरी तरह मार रहे होते जिनका नाम मिस्टर जियांग होता है। तभी मिस्टर जियांग पार्क चेन को देखते और चिल्लाते हुए कहते, बॉस प्लीज़ प्लीज़ मुझे बचाओ, बॉस प्लीज़ इन लोगों को कहो कि मुझे ना मारे, प्लीज़ बॉस मैं आपके पैसे जल्दी लौटा दूंगा, प्लीज़। तभी पार्क चेन अपने घुटनों पे बैठता है और कहता है मिस्टर जियांग तुम्हारा फेस देखो कितना बिगड़ चुका है, शायद उन्होंने तुम्हें बहुत ज़्यादा मारा होगा। तुम्हें पता है मैं तुम्हारी कितनी चिंता करता हूँ, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ भी ये सब हो, पर मुझे ऐसा लगता है कि तुम ही ये सब चाहते हो। तभी मिस्टर जियांग कहते हैं सॉरी बॉस, मैं मैं आज के बाद कभी नहीं भागूंगा, मैं सिर्फ इधर उधर पैसे कलेक्ट कर रहा था, प्लीज़ बॉस। ये सुन के पार्क चेन कहता है तो फिर तो क्या तुमने पैसे कलेक्ट कर लिए? मैंने सुना कि तुम्हारा बिजनेस बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है और प्लस जो चैनल जिन्होंने तुम्हें मनी बोरो करने के लिए दिया था वो भी ब्लॉक्ड हो चुका है, तो तुम पैसे लाओगे कहाँ से? ये सुन के मिस्टर जियांग कहते हैं ए, ए, ये ये सच नहीं है बॉस, ऐसा कुछ नहीं है, मैं मैं आपका पैसा वापस कर दूंगा, प्लीज़ बॉस मुझे सिर्फ कुछ टाइम चाहिए, मैं पक्का आपका पैसा वापस कर दूंगा, बॉस पार्क प्लीज़ प्लीज़ रुक जाइए।
तभी पार्क चेन पीछे मुड़ते हुए कहता है, ओह अब मुझे याद आया, एक ऑप्शन है जो तुम्हारे लिए अवेलेबल है। तुम्हें टाइम देना ये मेरे लिए कन्वीनियंट नहीं है, और प्लस इस ऑप्शन में तुम्हारा भी अच्छा हो जाएगा और मेरा भी। मिस्टर चांग, मैंने सुना है तुम्हारी एक बेटी है, राइट? और प्लस तुम्हारी बेटी प्रॉबेबली एक ओमेगा है। ये सुन के मिस्टर जांग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो चिल्लाते हुए कहते, you bastard park Jain, तुम। तभी पार्क जेन कहता है, अभी रिसेंटली वो वापस कंट्री आई है अपने स्टडिंग अब्रॉड कंप्लीट करके, राइट? क्या मैं उससे पर्सनली जाके मिलूँ? ये आइडिया तुम्हें कैसा लगता है? तुम उसके फादर हो तो तुम ही उसे जाके कह दो कि वो मुझसे यहाँ मिले, ये अच्छा होगा, राइट? तभी एक बॉडीगार्ड पार्क चेन को उसकी बेटी का फ़ोटो पास करता है। पार्क चेन कहता है, उसे सिर्फ कुछ साल इंडोर करने होंगे जब तक उसके फादर का डेप्ट कंप्लीट नहीं हो जाता। मिस्टर जियांग, तो अब कहो तुम्हें यह ऑप्शन कैसा लगा? ये अच्छा है? तभी मिस्टर जियांग कहते, तुम तुम बास्टर्ड, मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, ये सब तुमने प्लान किया है मुझे फंसाने के लिए। ये सुन के पार्क चेन कहता है, मिस्टर जैंग, मैं एक ठग हूँ जो सिर्फ पैसे लैंड करता है, मेरे पास उस टाइप के पावर्स नहीं है। तभी मिस्टर जैंग कहते, हाँ तुम एक ओमेगा हो, राइट? एक ओमेगा होते हुए भी तुम्हारे पास ऐसी बॉडी है और इतना स्ट्रॉन्ग ऑरा भी। मैंने पहले रियलाइज़ क्यों नहीं किया? मुझे तो लगा कि तुम अल्फ़ा नहीं तो एटलीस्ट बीटा होंगे, पर तुम एक ओमेगा हो, पर फिर भी मैं तुम्हारे फेरोमोन स्मेल नहीं कर पा रहा हूँ। किसने सोचा था एक ओमेगा टॉप में आकर सब पे रूल करेगा? तुम डिस्कस्टिंग शिट, क्या तुमने यहाँ आने के लिए अपने पैर फैलाए थे? तुम बास्टर्ड, तुम्हें सिर्फ अपने आप को सेल करने आता है, पर मैं तुम्हारे जैसा नहीं हूँ। मैं अपनी बेटी को और ना ही अपनी वाइफ को सेल करूँगा। ये सब सुन के पार्क चेन को बहुत गुस्सा आ रहा होता है, इसलिए वो साइड में पड़ी हुई एक नाइफ को उठाता है। मिस्टर जैंग कहते हैं, बॉस, अ, मैं मैं तो ऐसे ही कह रहा था, sorry boss Park, please please रुक जाइए, बॉस बॉस प्लीज़ प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। तभी पार्क चेन कहता है, मैंने कहा था कि तुम बहुत ज़्यादा बोलते हो। और ये कहते हुए पार्क चेन मिस्टर चैंग के मुंह पर नाइफ से वार कर देता है। फिर थोड़ी देर बाद पार्क चेन बाहर आता है और स्मोक कर रहा होता है। तभी पार्क चेन थोड़ा थोड़ा काँप रहा होता है और मिस्टर चैंग की बात याद करता है जब उन्होंने कहा था, तुम एक ओमेगा हो, है ना? तुम एक ओमेगा हो, पर फिर भी मैं तुम्हारे फेरोमोन स्मेल नहीं कर पा रहा हूँ। यहाँ तक आने के लिए तुमने कितने सारे लोगों के सामने अपने पैर फैलाए हैं। तभी वह पार्क चेन का असिस्टेंट आता है और कहता है, बॉस पार्क, बॉस। तभी वो असिस्टेंट पार्क चेन को ऐसे देखकर थोड़ा फ्लिंच हो जाता है। तभी पार्क चेन कहता है, क्या हुआ असिस्टेंट यॉन?
तभी असिस्टेंट यौन कहता है, आह यस, मुझे माफ़ करना, ये एक डेप्टर के बारे में है, मिस्टर सियो सोंगी। ये सुन के पार्क चेन कहता है, सियो सोंगी जो एक ओमेगा है और एक ड्रग एडिक्टेड भी, और जिसने हमसे कुछ दिनों पहले ड्रग भी खरीदा था, है ना? असिस्टेंट यौन कहता है, हाँ हाँ वही। पार्क चेन कहता है, हम्म, तो उसके बारे में क्या? असिस्टेंट यौन कहता है, आज दोपहर उसकी डेथ हो गई है, जैसा मुझे लगता है ये एक सुसाइड केस है। ये सुन के पार्क चेन कहता है, हाँ ये डैम बास्टर्ड, ये एक ओमेगा है, पर मैंने सुना है कि इसका एक बेटा है जो अल्फ़ा है, राइट? ये सुन के असिस्टेंट यौन कहता है, यस बॉस, वो अल्फ़ा ही है। तभी पार्क चेन कहता है, हाँ हाँ, तो जल्दी असिस्टेंट यौन, उसके भागने से पहले उस बास्टर्ड को मेरे सामने लाओ। ओके फ्रेंड्स, यही हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप आप सबको इस चैप्टर में मज़ा आया होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको इस चैप्टर में मज़ा आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, comment और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। So till then, stay safe, stay healthy, bye bye.